हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल pharma lectures में। आज का video बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाला है, because आज के इस video के अंदर मैं बात करने वाला हूँ मार्केट में जितने भी अवेलेबल मल्टीविटामिन है सभी के अंदर b complex है। तो ये जो b complex के जितने भी कैप्सूल्स, टैबलेट या Syrups होते हैं, ये आखिर क्या काम करते हैं जब हम इनका यूज़ करते हैं, तो हमारे बॉडी के अंदर जाके इसके कितने सारे फ़ायदे हैं, उन्हीं सब के बारे में हम इस video के अंदर समझेंगे। इसके अलावा कितने डोज में लेना चाहिए, क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, तो सब कुछ मैंने इस video में कवर कर रखा है। तो मेरा नाम हुसैन है, स्वागत है आपका हमारे चैनल pharma lectures में। Video को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा becosule, neurobion forte या कोई भी यहाँ पे आप देख रहे होंगे a to Z capsule tablet, तो सभी में b complex देखने को मिल रहा है। तो b complex है क्या आखिर? जैसे विटामिन ई जो है ना, वो एक अकेला विटामिन है जिसके अंदर रेटिनॉल है, बट b complex में ना एक अकेला विटामिन बी नहीं है, एक से ज़्यादा होते हैं। जैसे बी वन जो कि thiamine, B two riboflavin, B three, B five, B six, B nine, B twelve है। तो एक से ज़्यादा विटामिन बी का यूज़ करना, उसी को हम लोग b complex कहते हैं। यानी एक से ज़्यादा विटामिन बी उसके अंदर डाला गया है या फिर सारे डाले गए हों, तो तभी वहाँ पे मेंशन किया हुआ रहता है ये b complex, यानी एक से ज़्यादा उसमें, अ, विटामिन बी है। तो ये हो गया क्लियर। ऐसे यहाँ पे देख सकते हो b complex है, बट साथ में विटामिन सी भी है becosule के अंदर, जो कि फाइजर कंपनी बनाती है वर्ल्ड लेवल की। और neurobion forte जो आप देख रहे हो मर्क इंडिया बनाती है इसको। इसके अलावा zincovit जो कि एपेक्स फार्मास्यूटिकल्स बनाती है, Revital H आपको पता ही होगा, इंडिया के नंबर वन कंपनी सन फार्मा। और कोवाडेक्स को जी एस के गैलेक्सो स्मिथ बनाती है, a to जेड को एल्केम कंपनी बनाती है, मैक्सीरिच को सिप्ला। और बात कर लेते हैं सभी के अंदर b complex है। तो b complex में आखिर कौन-कौन से वो, अ, विटामिन्स होते हैं और सभी के बारे में हम डिटेल में समझेंगे। जैसे कि बी वन जो कि है थायमिन। अब इसके हमारे बॉडी के अंदर जाने से क्या-क्या बेनिफिट मिलता है, तो ये कन्वर्ट करता है न्यूट्रिएंट्स को एनर्जी में। जो आप खाते हो ना फूड, उसको कन्वर्ट करता है एनर्जी में। इसके अलावा नर्वस फंक्शन को सपोर्ट करने का काम करता है। इसके अलावा जो वेट है उसको इंक्रीज़ करता है, वे-, यानी वेट को गेन करता है और साथ ही रिकवर करवाता है। अगर आपका जो वजन है घट गया है, अभी पहले ठीक था, तो उसको रिकवर करवाने का काम करता है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं एक एक करके। तो जो विटामिन बी वन अभी आपने देखा था कि जो हम खा पी रहे हैं, तो जो ये फूड है ये क्या है, न्यूट्रिएंट्स है। इनका क्या होता है, ग्लाइकोलिसिस और टीसीए साइकिल चलता है। अगर आप मेडिकल स्टूडेंट हो तो आपको पता होगा ग्लाइकोलिसिस और टीसीए साइकिल से ही हमें जो है एटीपी फॉर्म होता है और ये एटीपी एनर्जी का काम करता है हमारे शरीर के अंदर। अगर आपका खान पान सही होगा तो आपको जो है भूख लगने का भी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, जिसको हम लोग लॉस ऑफ एपेटाइट कहते हैं। तो वो भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, जिसकी वजह से आपका वेट जो है वो इंक्रीज होगा, गेन होगा। अगर घट गया वेट था तो अब आपका खान पान ठीक होने की वजह से आपका वेट रिकवर हो जाएगा। इसके अलावा जो स्लीपिंग डिस्टर्बेंस होता है, जिसको हम इंसोम्निया कहते हैं, उसमें भी राहत मिलेगी और आपको एनर्जी तो मिल रही है, तो ताकत भी मिलेगी आपको। इसके अलावा, अ, नेक्स्ट है b complex, जिसके अंदर बी टू है, जिसको हम लोग रिबोफ्लेविन कहते हैं। ये आरबीसीज को फॉर्मेशन, स्किन और आई हेल्थ को इम्प्रूव करता है। इसके अलावा बॉडी ग्रोथ को इंक्रीज करता है। तो बहुत जगह आपने देखा होगा ये रिबोफ्लेविन का, जिसको यूज़ किया जाता है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट्स के लिए। तो zincovit हो गया, ऐसे ही b complex के जो Syrups होते हैं, becosule syrup हो गया, तो सभी के अंदर ये डाला गया है जिससे जो मेनली बच्चों के लिए कि उनका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट अच्छा हो जाए। इसके अलावा जो कैथरेट होता है इसको भी हटाने के लिए, जो हमारे आइस में ये क्लाउडीपन दिख रहे हो ना, ये और बढ़ जाता है, तो इसको हटाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। साथ ही आरबीसीज का फॉर्मेशन में काम करता है ये भी। नेक्स्ट बात करें बी थ्री जो कि है नियासिन, जिसको हम लोग नियासिनामाइड भी कहते हैं। ये हमारे ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज़ करता है और कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख ही रहे होंगे हमारे वेन्स के अंदर जो ये कोलेस्ट्रॉल जमा हुआ है, और बैड कोलेस्ट्रॉल गुड कोलेस्ट्रॉल दो होते हैं, जिसमें एलडीएल लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो होता है, इसी को हम लोग बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। इसके जमा हो जाने की वजह से क्या होता है कि जो हमारा ये ब्लड का सर्कुलेशन है ये पहुंच नहीं पाता हार्ट तक, और जिसकी वजह से कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर्स हो जाते हैं। तो इसी वजह से जो है ये लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन को कम करता है और एचडीएल यानी जो गुड कोलेस्ट्रॉल होता है उसको बढ़ावा देने का काम करता है नियासिन। इसके अलावा आरबीसीज का फॉर्मेशन और हमारे जो नर्वस सिस्टम है इसके भी फंक्शन को मेंटेन रखता है। क्या करता है वहाँ पे, तो ये जो है सिंथेसिस करता है न्यूरोट्रांसमीटर जैसे कि सीरोटोनिन। सीरोटोनिन का काम क्या है, हमारे मूड को, हमारे सो आ, सोते हैं स्लीपिंग, और इसके साथ साथ एपेटाइट यानी जो भूख मर जाता है जिसको हम कहते हैं भूख नहीं लगता, उसी को एपेटाइट कहते हैं। तो मूड, स्लीप और एपेटाइट तीनों को सॉल्व करने का काम किसका है, नियासिन का है, जो कि सेरोटोनिन को न्यूरोट्रांसमीटर को सिंथेसिस करके करवाता है, जिसका काम है रेगुलेट करना इस न्यूरोट्रांसमीटर का। सो नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं विटामिन बी फाइव, जिसको हम लोग पेंटोथेनिक एसिड कहते हैं। इसका काम क्या है, तो जो न्यूरोपैथिक पेन है, जो नर्व्स डैमेज हो जाते हैं उसी को न्यूरोपैथिक पेन कहा जाता है, उसमें काम करता है। इसके साथ जॉइंट पेन यानी हड्डियों में दर्द हो गया, खून की कमी हो गई या थकान हो गया, उसमें ये काम करता है। तो ये किसको सिंथेसिस करता है, ये जो न्यूरोट्रांसमीटर एसिटाइल कोलिन है ना, इसको सिंथेसिस करता है, जो कि हमारे मसल के कॉन्ट्रैक्शन में काम करते हैं, हमारे मेमोरी जो हम याद करते हैं वो याद रहे हमें, और लर्निंग यानी जल्दी फास्ट हम उसको याद कर पाएँ, तो इन सब में यह काम करता है। नेक्स्ट बात करें तो विटामिन बी सिक्स। अब ये जो बी सिक्स है ना, तो जो हमारे डीएनए है इसको रिपेयर करने का काम करता है, फॉर्मेशन करने का काम करता है। इसके साथ साथ हमें एनर्जी प्रोवाइड करवाता है फूड से, जो न्यूट्रिएंट्स है उसको एटीपी में, अभी आपको बताया था टीसीए साइकिल ग्लाइकोलाइसिस हमारे शरीर के अंदर चलता है एटीपी फॉर्मेशन के लिए, जिससे हमें एनर्जी मिल पाए और ताकत मिल पाए, और नर्वस सिस्टम के फंक्शन को भी मेंटेन रखता है, और आरबीसीज को तो फॉर्मेशन करवाता ही है। सो सीरोटोनिन को ये भी सिंथेसिस कर रहा है न्यूरोट्रांसमीटर, जो कि मूड, स्लीप और एपेटाइट को ठीक करता है। इसके अलावा विटामिन बी सिक्स जो है कन्वर्ट करता है एल डोपा को डोपामिन से और डोपामिन को नॉरएपिनेफ्रिन से। इन दोनों कन्वर्जन की वजह से जो है ये क्या करते हैं, हमारे मूड को रेगुलेट करते हैं।
इसके अलावा विटामिन बी नाइन है। बी नाइन जो कि फॉलिक एसिड कहते हैं, और फॉलिक एसिड का मेन काम जो होता है आर बी सीज को फॉर्मेशन करवाओ, आर बी सीज को। तो गायनेक डॉक्टर बहुत ज़्यादा ये लिखती हैं क्योंकि प्रेगनेंसी से रिलेटेड फीमेल्स आती हैं तो उनका जो फीटल डेवलपमेंट होता है, जो प्रेगनेंसी वुमेन होती है, तो फीटल डेवलपमेंट प्रॉपर हो पाए इसलिए बी नाइन का यूज़ किया जाता है ताकि ब्लड का फॉर्मेशन ठीक रहना चाहिए हमारे फीटल डेवलपमेंट के लिए। इसके अलावा भी फ़ायदे हैं, प्रोवाइड करवाना एनर्जी को, डीएनए सिंथेसिस, इसके अलावा आरबीसीज का फॉर्मेशन, ये हो गया। नेक्स्ट बात कर रहे हैं तो अब बहुत जगह आपने देखा होगा b complex with vitamin C या ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट। तो ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट हो गया, विटामिन सी हो गया, ये काम करते हैं स्किन को हेल्दी रखने में। कैसे? एंटीऑक्सीडेंट फॉर्म नहीं होने देते हैं, जिसकी वजह से जो हमारा स्किन है वो हेल्दी रहता है, कोई भी पिंपल्स ये सब नहीं आते हैं हमारे स्किन पे। इसके अलावा विटामिन ए जो है, जिसको हम रेटिनॉल कहते हैं, हमारे आई के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा हमें ताकत भी प्रोवाइड करवाता है। और जिंक का आपको भी पता होगा, जहाँ पे भी जिंक मेंशन हो जाए समझ जाइए कि आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करेगा, जिससे बीमारियों से लड़ने की ताकत जो है वो इंक्रीज़ करता है, हम लड़ पाते हैं, जिसकी वजह से हमारे इम्यून सिस्टम की वजह से हमारा शरीर ठीक रहे। सो ये हो गया। अब डोज के बारे में बात करें, जो बड़े हैं जैसे एडल्ट डोज होता है 18 से 55 साल के लोग जो हैं खाने के बाद जो Syrups हैं वो टेन एम एल ले सकते हैं बी डी, यानी सुबह और रात को खाने के बाद। वहीं पे 12 से 17 साल के जो बच्चे होते हैं उनको 5 एम एल दिया जा सकता है दो टाइम बी डी, सुबह और रात खाने के बाद। वहीं पे टैबलेट या कैप्सूल के बारे में बात करें तो पर डे एक एडल्ट ले सकता है 18 साल से ऊपर वाले, उससे कम डॉक्टर के सलाह से यूज़ करें कोई भी आप टैबलेट कैप्सूल्स को। इसके अलावा क्या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है, तो वॉमिटिंग, स्किन रैशेस। अगर ऐसा कुछ होता है तो अपने डॉक्टर के पास तुरंत जाएं और कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर के सलाह से नहीं यूज़ किया जाता है।